ओम सिरी गनी साइनमा दोस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 31 दिसंबर रविवार के रासी फल के बारे में की हाँ दिन कुम्ब राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तुम बराशी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आप पिछली कुछ कमियों से सीख लेकर अपनी दिन चरिया में और बहतर सुधार लाने की कोशिस करेंगे जिसमें आप सफल भी होंगे और इस तरह की कोशिस से लोगों के साथ सम्बंदों में आश्चर्य जनक सुधार आ जाएगा दोस्तो आज प्रतिष्ट लोगों से भी मुलाकात लाबदायक और सम्मान जनक रहेगी तथा उनके साथ समय व्यातित करना और सामाजिक गतिविदियों में भाग लेना आपके व्यक्तित में और अधिक निखार लाएगा आज रुके हुए काम बन सकते हैं उन पर अपना ध्यान अधिक केंदरित रखें आज घर में कोई मांगलिक कारेशंपन होने की भी संभावना है जिससे परिवार में प्रसंदता का माहौल रहेगा साथ ही आज का समय आपके लिए कुछ नई उपलब्दियों का निर्माण कर रहा है जो की भविस्य में आपके लिए बहुत ही अधिक फायदेबंद साबित होंगी दोस्तो अपनी योजनाओं को सुरू करने से पहले एक बार पुने उस पर सोच विचार अवश्य करें आज आपको कोई महतपउन कारे की सूच न मिलेगी उसे नजर अंदाज बिलकुल ना करें दोस्तो आज आपके साथ कुछ ऐसा घटित होने वाला है जिससे आपको लगेगा कि किसी का आसिरवाद आपके उपर है अपने प्रतिभाओं को पहचाने और पूरी उर्जा के साथ अपनी दिंचरिया वेकारे प्रणाली पर ध्यान केंदरित रखें दोस्तो रिष्टेदारों का घर में आज आगमन होगा आपसी मेल मिलाप घर में खुसियां और सुकून लेकर आएगा साथ ही किसी परिवारिक व्यक्ति की किसी भेतरीन उपलब्दी पर घर में आज जसन का माहूल भी होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज वरिष्ट तथा अनुबवी लोगों से सला लेने में आप परेज ना करें उनका मार्ग दर्शन वे सैयोग आपके मनोवल को और अधिक बढ़ाएगा व्यर्थ की बाहरी गतिविद्यों में समय नष्ट आप ना करें नकारात्मक प्रवर्थी के लोगों से दूरी बना कर रखें वे आपको आपके लक्षे से भटका सकते हैं और किसी प्रकार का आर्थिक लुकसान और मान हनी की भी आज संभाव ना है विद्यारती अपनी पढ़ाई के प्रती और अधिक ध्यान केंदरित रखें आज खर्चों की बहुत अधिकता रहेगी इससे आर्थिक इस्तिती डगमगा सकती है इसलिए बजट बनाकर चलना जरूरी है कभी कभी आपका एहम और क्रोध पूर्ण श्वयभाव परिस्तितियों को दूसित कर सकता है इस बात का आप ध्यान अवश्य रखें दोस्तो साथ साथ अपने सुब चंतकों पर किसी भी प्रकार का विचार विमर्ज करने से उचित हल प्राप्त हो सकता है घर के बड़े बुजर्गों की देखवाल में भी समय व्यतित करना आवशक है भूमी संबंदित कारों को लेकर कागजातों में कोई दिक्कत आज आ सकती है परन्तु जरासी भी समझदारी और समझ बूज से काम बहुती आसानी से बन जाएंगे आज रूपे पैसे का लेंदेन ना ही करें तो अच्छा है दोस्तो अपनी बजट को ध्यान में रखकर आप खर्च करें कोई पैत्रिक संपत्ती संबंदित मसला उठने से हलकी फुलकी नोक जोक हो सकती है वेवेक और समझदारी से आप काम लें तो भैतर होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लवलाइट कैसी रहने वाली है दोस्तो परिवार के साथ मनुरंजन संबंदित कारों में समय आज व्यतित होगा प्रेम संबंदों में भी नजदी की आएंगी आपकी व्यस्तता के कारण जीवन साती का परिवार के लिए पूर्ण सहयोग रहेगा जिसकी वज़े से आपके आपसी संबंदों में काफी मधुर्त आएगी पती-पतनी के संबंद खुशनुमा रहेंगे सौपिंग और मौज मस्ती में आज समय व्यतित होगा प्रेम संबंदों को भी परिवारिक स्विकर्ती प्राप्त होगी व्यवशाय और परिवार दोनों जगहें तानमेल बना रहेगा जिससे बहतरिन वातावरन रहेगा घर की छोटी-मोटी नकारतमक बातों को नजर अंदाज करें इससे संबंदों में कभी कटूता नहीं आएगी और आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत रहेंगे दोस्तों बात कर लेते हैं जब का वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों पार्टनर्शिप संबंदित कारों में लाबदाएक आज प्रिस्तितियां बन रही हैं कार्रे को विश्तरित करने संबंदित योजने भी आज बनेंगी नोकरी पेश व्यक्तियों के कामकाज आज ज़्यादा रहेंगे प्रतिष्ट लोगों से अपने संपर्कों को आप और अधिक मजबूत करें उनके द्वारा आपके व्यवशाय में नए ओर्डर और अनुवंद प्राप्त हो सकते हैं सरकारी सेवारत व्यक्तियों के ऊपर अतिरिक्त कार्रे भार रहेगा आप अपनी योग गिता व्यकाबलियत द्वारा अपने प्रतिष्ठान में कुछ बदलाव लाने की कोशिश करेंगे और उसमें आप सफल भी रहेंगे कुछ नए जन संपर्क भी आज इस्थापित होंगे आफिस में बॉस वे अधिकारी आपके काम से संतुष्ट रहेंगे वेवसाइक गतिविद्यों को सुचारों रूप से चलाने के लिए करमचारियों के सुझाव को आप अधिक ध्यान में रखें जिससे आप बहतरीन निर्न ले पाएं दोस्तो नौकरी में आप अपने काम के प्रती किसी भी प्रकार की लापरबाई ना वरतें वेवसाइक गतिविद्यों में सुधार आएगा करमचारियों के प्रती आपकी उधारता वे उत्तम वेवार उनकी कारे च्छमता को और भी अधिक बढ़ाएगा दोस्तो साती सात कारे च्छित्र में आप सभी गतिविद्यों को सुचारों रूप से नियंतरित करेंगे अपनी कारे प्रणाली दूसरों के सामने जाहिर ना करें कोई इसका नाजायज फायदा उठा सकता है नोकरी पेशा व्यक्तियों की उनके उचित काम के लिए तारीफ और साख बनेगी जिससे उनका मन काफी प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा परंतु जादा काम के दवाब की बज़े से पैरों में दर्द और ठकान महसूस हो सकती है इसलिए आप सैयमित दिन चरिया रखे इसके लिए दोस्तो आप अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए रोज़न योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशर शुपाई क्या है दोस्तो आज आपको इश्णान आदी से निर्वत रहोने के बाद एक चो मुखी आटे का दीपक बनाना है या दोस्तो आपको आटे का एक चार मुखी दीपक आपको बनाना है जा दोस्तो इसके बाद आप इस दीपक में थोड़ा तेल डालें और चार आपको रूई की बाती इस दीपक में लगानी है क्योंकि यह दीपक चार मुखी है आपको फिर इसके बाद इस दीपक को पीपल के पेड़ के नीचे जलाना है और मनीमन आपको भगवान शुरदेव का इसमरण करना है जा दोस्ते ऐसा करने से भगवान शूरदेव बहुत प्रसन होंगे और आपके घर में धन वैभव और यसमे व्रद्धी होगी और आपके समस्त कार्रे बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे और आपको अवश्य ही लाब प्राप्त होगा तो भगवान श बोक्स में जै सूरदेव अवस्त लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद